Hello friends welcome back to my channel. तो अभी बज रहे हैं सुबह के बारह और मैं साढ़े दस बजे उठी हूँ और उठ के अभी बस नहा धो के फ्रेश होके रेडी होके आ गई हूँ और मैंने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया है। तो अभी मैं जाऊँगी, पहले ब्रेकफास्ट कर, करूँगी, उसके बाद मुझे लंच भी बनाना है। तो चलिए पहले मैं ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ। तो ब्रेकफास्ट तो ब्रेकफास्ट मेरा बन गया है और मैंने बनाया सैंडविच। दिखाती हूँ एक मिनट। यहाँ पर मैंने क्यूकम्बर और टमाटो की सैंडविच बनाई है और इसको मैंने तवे में बनाई है। तो चलिए पहले मैं ब्रेकफास्ट ख़त्म कर लेती हूँ, उसके बाद मुझे लंच भी बनाना है, बहुत लेट हो रहा है। तो अभी बज रहे दो, मेरा लंच बन गया है और अभी मैं लंच सर्व करूँगी। और आज हमारे घर में वेज बना है क्योंकि आज के दिन नॉन वेज नहीं बनेगा। सो चलिए दिखाते हैं क्या बनाया है मैंने लंच में आज। तो यहाँ पर लंच में मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाई है आलू डाल के, और मैंने यहाँ पर पनीर बनाया है। ये घर पे बनाई हुई पनीर है, दूध फट गया था तो उसी से मैंने पनीर पनीर बना लिया है। और यहाँ पर ये परवल की सब्ज़ी है, ये दीदी ने बनाया है, कुछ अलग रेसिपी ट्राई किया है बोला तो ट्राई टेस्ट करते इसका क्या टेस्ट है। तो चलिए पहले मैं लंच कर लेती हूँ। तो दोपहर के लंच के बाद मैं तो सो गई थी, थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी। तो अभी मैं अभी शाम हो रहे हैं तो अभी मैं चाय पीऊँगी और चाय मैंने चढ़ा दिया है, चाय अभी बन रहा है। और साथ में मैं आज हलवा बनाने वाली हूँ। एक्चुअली बहुत सारे दूध इकट्ठा हो गए तो मैं सोचा हलवा बना लेती हूँ। तो आ, ये वेजिटेबल हलवा बनने वाला है और कौन सा वेजिटेबल का हलवा बनने वाला है वो आप लोग गेस करो और कमेंट करो। तब तक मैं चाय बनाती हूँ और चाय पीती हूँ। तो उसके बाद आपको पता चला क्या मतलब कौन सी हलवा,
अरे कहना क्या चाहते हो?
कौन सी चीज़ की हलवा बनने वाली है। तो चलिए चलते हैं चाय की तरफ। तो मेरी चाय बन गई है, रेडी है, ये देखिए। तो चलिए मैं चाय पीती हूँ और उसके बाद मैं हलवे की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मैं आज हलवा बनाऊँगी, lauki की हलवा बनाऊँगी। तो इसके लिए मैंने पतीला चढ़ा दिया है और इसमें मैं थोड़ी सी पानी डाल रही हूँ। ये डालने से क्या होता है, दूध जो है नीचे चिपकता नहीं है। अगर गर्म आप आई मीन पतीले में पानी डाल के थोड़ा सा गर्म कर ले पहले तो। तो उसके बाद मैं डालूँगी मिल्क और मैंने यहाँ पर टोन्ड मिल्क नहीं लिया है, ये हेरिटेज का हाफ लीटर का पैकेट है जो मैं दो पैकेट यूज़ करूँगी, मतलब एक लीटर।
इसको मीडियम फ्लेम पे मैं कर दूँगी जब तक इसका उबल आता है। मीडियम नहीं, बिल्कुल लो कर दिया है। और इसके बाद मैं साथ ही साथ lauki को भी यहाँ पर ग्रेट कर लूँगी पील करके। तो यहाँ पर मैंने lauki भी ले लिया है और अभी मुझे इसको पील करना है। पील करने के बाद इसको ग्रेट करूँगी मैं। और मैंने यहाँ पर छोटा वाला, बिल्कुल सबसे छोटा वाला जो ग्रेटर आता है मैंने वो लिया है। और आपको भी छोटे वाले ग्रेटर से ही करना है। अगर बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा इसको बनने में, पकने में। और ये lauki देख रहे हैं आप, इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं है, इसको बीच में जो है बिल्कुल भी दाने नहीं है। जो छोटा वाला lauki आता है ना, बिल्कुल मतलब उसके अंदर बड़ा बड़ा बीज नहीं होता है, तो वो वाला lauki लिया है मैंने। और यही वाला lauki लेना है जिसके अंदर बड़े बड़े दाने आते हैं, वो नहीं लेना है, उससे टेस्ट ही नहीं बनेगा। तो यहाँ पर देखिए दूध भी उबल गया है और इसको जो है मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक इसको पकाना है। तो तकरीबन इस यहाँ पर मैं दूध को पाँच मिनट तक पका रही हूँ, ये अभी ऑलमोस्ट हो गया है।
तो यहाँ पर मैं जो है lauki का पानी निकाल लूँगी। इसको पहले ग्रेट करके रखा था तो थोड़ा सा काला हो गया है ये। और अभी मैं इसका पूरा पानी निकाल दूँगी। तो Halwa मेरा उधर बन रहा है और अभी मैं आई हूँ एक्चुअली बहुत दिनों से मैंने मशीन यूज़ नहीं किया है तो मैं सोचा कुछ बना लेती हूँ। तो आज मैं एक ड्रेस बनाने वाली हूँ, ऐसे ही फ्रॉक बनाने वाली हूँ इधर उधर जाने के लिए घर पे पहनने के लिए। तो Halwa तो बन रहा है, मैं बीच बीच में जाके चेक करूँगी उसको। तो चलिए मैं दिखाती हूँ मैं कैसी ड्रेस बनाने वाली हूँ। वैसे सिंपल सी बनाने वाली हूँ, कोई आ, कोई स्टाइलिश या फिर कुछ नहीं, ऐसे ही इधर उधर जाने के लिए। तो चलिए आप लोगों को भी दिखाती हूँ। तो ये कपड़ा लिया है मैंने, ये वाला फैब्रिक लिया है, बिल्कुल लाइट कलर है। मैंने मार्किंग यहाँ पर कर लिया है, अभी मैं इसको कट करूँगी। और ये रूम <laughs> मेरा पूरा मैस हो रखा है, तो प्लीज़ बैकग्राउंड को इग्नोर कीजिए। तो दूध मीडियम फ्लेम पर ही है और अभी जो है मैं पूरा lauki इसमें डाल दूँगी और इसके डालने के बाद इसको हमें मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल पकाना है जब तक ये lauki जो है अच्छे से गल ना जाए, ये मतलब पक ना जाए अच्छे से और दूध जो है उसका आधा हिस्सा ना हो जाए सूख के। इस पतीले में ही हमको इसको आधा आधा हिस्सा करना है दूध का। और ये जब तक पकेगा तब तक हमें थोड़ी थोड़ी देर में, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी देर में इसको पूरा अच्छे से नीचे से चलाना है, वरना जो है दूध लग जाएगा नीचे से, लगने का डर है। तो इसको थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं दूध का जो है ऑलमोस्ट आधा हिस्सा हो गया है सूख के और lauki भी जो है पक गया है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर जो है मैं थोड़ा सा हाथ से चेक कर रही हूँ कि ये पक गया है कि नहीं, तो ये पक गया है।
तो जैसे कि ये पक गया है, मैं इसको हटा रही हूँ और यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और कढ़ाई को मैं थोड़ा सा गर्म होने दूँगी अभी। हो गया है और मैंने इसमें घी डाला है। आ, दो ढाई चम्मच के करीब घी डाला है। घी थोड़ा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि घी का ही टेस्ट आएगा। बाद में लास्ट में जो स्मेल आता है ना वही घी का जो सुगंध आता है वही टेस्ट होता है। तो अभी मैं जो है हलवे को इसमें डाल दूँगी और इसके बाद मैं इसको अच्छे से चला लूँगी। तो इसको मैं बीच बीच में चला चला कर इसको सुखा लिया है। दूध भी देखिए काफ़ी सूख गया है। तो अभी मैं इसमें जो है नारियल ग्रेट करके डाल रही हूँ। अभी मैं इसमें किशमिश डाल रही हूँ और इसके बाद काजू डालूँगी और आपके पास और क्या ड्राई फ्रूट्स है आप डाल सकते हैं आपके मनपसंद। तो मैं अभी इसमें जो है कॉन्डेंस मिल्क डालूँगी, ये नेस्ले का मिल्क मेड का जो कॉन्डेंस मिल्क है वो डाल रही हूँ। और मैं इसमें दो चम्मच डालूँगी। पहले मैं चीनी नहीं डालूँगी क्योंकि ये बहुत मीठा होता है। तो पहले मैं ये इसको डाल के थोड़ा सा टेस्ट करूँगी कि मीठा कैसा है तो उसके बाद मैं उसी हिसाब से चीनी डालूँगी।
तो मैंने टेस्ट किया था, मुझे चीनी थोड़ा सा कम लगा तो मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ थोड़ी सी। आप भी टेस्ट करके देख लीजिएगा, वरना ज़्यादा अगर मीठा हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। मतलब मैं ज़्यादा मीठा नहीं खाती हूँ तो मेरे लिए बोल रही हूँ, अगर आप लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं तो उसी हिसाब से बनाए। जैसे ही आप चीनी डालेंगे ना, चीनी का पानी छोड़ेगा तो इसको मीडियम फ्लेम पर ही पूरा सुखा लेना है हमें।
तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सूख गया है ये, इसका दूध जो है पूरा सूख गया है ऑलमोस्ट। इतना गीला हमें रखना है, वरना ठंडा जब हो हो जाएगा तब दूध तो खींच लेगा। और अभी मैं इसमें एक चम्मच घी और डाल रही हूँ और इसको मिक्स करके अभी मैं इसको ढक दूँगी, जो सेंट है वो ऊपर से रह जाए। और इसके बाद बन गया हमारा हलवा। तो फ्रेंड्स, अभी बज रहे रात के साढ़े दस तो अभी मैं जाऊंगी डिनर करने। आज डिनर में कुछ स्पेशल नहीं है, अभी दोपहर को जो था वही है, तो इसलिए मैं वो शूट नहीं कर रही हूँ आज। और मैं आज की वीडियो यहीं पर एंड करूँगी। और जो मैं ड्रेस stitch कर रही थी वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, तो मैं नहीं दिखा रही हूँ। जब कंप्लीट हो जाएगा तब मैं किसी सामने किसी वीडियो में या फिर किसी ब्लॉग में डाल दूँगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पे जो नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए चलते हैं।